आज हम बनाने जा रहे हैं पंचधारी लड्डू और ये राजस्थान की फेमस डिश है। राजस्थान बीकानेर की डिश है ये। बीकानेर में इसे बनाया जाता है और बहुत ही टेस्टी और टेस्टी के साथ साथ बहुत ज़्यादा हेल्दी। तो आप जब भी इसे बनाएंगे ना तो आपको लगेगा कि हर सर्दियाँ आप बस यही लड्डू चाहिए हमें। इसका टेक्सचर देखिए आप, बहुत ही स्वादिष्ट होते हैं, एकदम यूनिक लड्डू है। ये देखिए कितना बढ़िया लग रहा है। एक लड्डू खा लीजिए, पूरा दिन बन जाएगा। सेहत से भरपूर लड्डू हैं ये, क्योंकि हमने इसमें बहुत सारे ड्राई फ्रूट का इस्तेमाल किया है और मैं आगे वीडियो में बताऊंगी आपको। ये देखिए कितने बढ़िया लड्डू लग रहे हैं हमारे पंचधारी लड्डू। और पंचधारी लड्डू इन्हें क्यों कहते हैं ये भी मैं आगे बताऊंगी आपको वीडियो में। तो चलिए बना लेते हैं।
नमस्कार, मैं रेखा, मेरी Super Rasoi में आप लोगों का स्वागत है। अगर मेरी रेसिपी आप लोगों को अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिएगा ताकि मेरी आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच सके।
तो देखिए आज हम बनाने जा रहे हैं पंचधारी लड्डू। और पंचधारी लड्डू बनाने के लिए मैंने पांच तरह के आटे लिए हैं। अगर आप चाहें तो सूजी से और गेहूं के आटे से भी इसे बना सकते हैं। काफ़ी लोग इसे इसी तरह से बनाते हैं, लेकिन मैं इसमें पांच आटे लेती हूँ। तो जो मैं आपको दिखाती हूँ कौन-कौन से लिए हैं मैंने। तो देखिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर गेहूं का आटा लिया है, ये देखिए। और फिर मैंने पीली मूंग की दाल जो धुली हुई आती है ना, उसका आटा लिया है। और यहाँ बेसन लिया है, बेसन नॉर्मल है, कोई मोटा नहीं है। और यहाँ पर मैंने चावल का आटा लिया और यहाँ सूजी ली है, यानी कि रवा। और ये सब मैंने एक कटोरी से मापा है। ये देखिए इस कटोरी से मैंने सबको माप लिया, बेसन को, आटे को, मूंग की दाल के आटे को, चावल के आटे को और सूजी को भी सबसे इसी से नापा है मैंने। आप चाहे तो कप ले सकते हैं। ये देखिए इस तरह से आप कप ले लीजिए, लेकिन ज़रूरी नहीं है सबके पास कप हो। तो इस तरह से मैंने कटोरी से इन सब का माप लिया है। आप चाहे कोई गिलास ले लीजिए, कुछ भी ले लीजिए। तो चलिए मैं आपको दिखा देती हूँ, माप के दिखा देती हूँ आपको। इस कटोरी से मैंने सभी का मेजरमेंट लिया है। ये देखिए बस इतना ही हमें चाहिए। तो यहाँ मैंने सूजी डाल दी है, सबको मिला लेंगे एक जगह। यहाँ पर चावल का आटा डाल देते हैं।
और यहाँ पर गेहूं का आटा ये भी डाल देते हैं। ये गेहूं का आटा नॉर्मल आटा है जो हम रोज़ चपाती बनाने में इस्तेमाल करते हैं ना। और यहाँ मूंग की दाल का आटा, ये दोनों आटे मैंने घर पर ही बनाए, मूंग की दाल के और चावल का आटा। और ये बेसन है। अब घी भी दिखा देती हूँ आपको। तो यहाँ देखिए मैंने घी लिया है और मैंने कटोरी से ही माप कर घी लिया है। तो मैंने टोटल चार कटोरी घी लिया है और देसी घी है, मैंने पिघला कर इसको मापा है। देखिए आप भी अगर घी लें तो पिघला कर ही मापें उसे। और ये जो मेरा मग आप देख रहे हैं ना, ये आधा किलो का है, तो इसमें एक कटोरी कम है। और ये जो हमने मिश्रण तैयार किया है ये भी आधा किलो है, तो एक कटोरी कम ली है और यहाँ पर मैंने चार कटोरी घी ले लिया है। कंफ्यूज मत होइएगा। तो चलिए अब यहाँ पर मैंने मावा लिया है और मावा तीन सौ ग्राम लिया है और ये मैंने घर पर ही बनाया है। और इसका कलर मैंने पहले से ही डार्क कर दिया था और मैं इसे आगे बताऊंगी आपको। तो चलिए कढ़ाई लेती हूँ एक, और यहाँ कढ़ाई लिए और जो आटा लिया है ना हमने, इसमें घी नहीं डालना है हमें, उसी तरह से इसे पाँच से छः मिनट के लिए भूनेंगे, बिना घी डाले भूनेंगे इसे। अब आप कहेंगे कि बिना घी के क्यों भूनना है, तो भाई मैं आगे बताती हूँ आपको, या फिर अभी बता देती हूँ। बिना घी इसके भूनने से इससे क्या होता है, घी भी हमारा कम लगता है और जो आटा है ना थोड़ा अच्छे से भुन जाता है। तो चलाते हुए भूनिएगा। यहाँ देखिए, ये देखिए पाँच से छः मिनट हो गई है, अभी भुना नहीं है ये, बस इतना ही भूनना था। इसे उठाकर अलग रखेंगे हम और फिर दूसरी कढ़ाई लेंगे। तो देखिए यहाँ मैंने दूसरी कढ़ाई ले ली है और यहाँ पर मैं हम घी डाल देते हैं। तो यहाँ देखिए मैंने आधे सा घी डाल दिया है और यहाँ पर मैंने गोंद लिया है, तो मैंने आधा कटोरी गोंद लिया है और इसे इसके फूले बनाएंगे, इसे फ्राई करेंगे। तो देखिए गोंद अगर आप नहीं चाहते हैं डालना तो मत डालिएगा, लेकिन गोंद डालने से इसका टेस्ट भी बढ़ जाता है। और गोंद तो आप जानते हैं कितना हेल्दी होता है, गोंद कितना लाभकारी होता है, हमारी इम्यूनिटी को स्ट्रोंग करता है, हड्डियों को मजबूत करता है, हमारे लिए बहुत ही अच्छा रहता है, रीढ़ की हड्डी मजबूत करता है। गोंद में बहुत सारे फ़ायदे होते हैं, तो मैं तो ये कहूँगी आप गोंद डालकर ही बनाइए। तो इसे फुला लेते हैं और गैस को स्लो रखिएगा। आप बहुत तेज़ गर्म घी में इसको फ्राई करेंगे ना तो ये ऊपर से जल जाएगा और अंदर से एकदम कच्चा रहेगा, चिपचिपा सा लगेगा आपको, इस तरह एकदम च्युइंगम की तरह बन जाता है ये, अगर अच्छे से नहीं फ्राई किया तो आपने। तो मंदी मंदी आंच पर इसे फ्राई कीजिए। तो देखिए मैं इसे चलाते हुए फ्राई कर रही हूँ, गैस को स्लो कर रखा है मैंने। तो देखिए किस तरह से फूल गए हैं ये, और ये अब तैयार भी हो चुका है। बस अब हमें इसे निकाल लेना है। और इसी तरह से जो और बचा है गोंद उसे भी फ्राई कर लेते हैं।
और इसे भी इस तरह से फुलाकर इसके फूले बना लेंगे और फिर इसे भी प्लेट में निकालेंगे। और इसे निकालने के बाद इसको एकदम बारीक कर लीजिएगा, पीस लीजिएगा इसे। जैसे मैंने पहले भी लड्डू की जो वीडियो डाली थी उसमें पीस कर दिखाया था आपको, तो वैसे पीस लीजिएगा। और यहाँ पर जो आटा था ना हमारा भुना हुआ, पाँच से छः मिनट के लिए भुना था, वो इसमें डाल देते हैं। अब थोड़ा काम करेंगे, थोड़ी मेहनत करेंगे, क्योंकि अब इसे अच्छे से भूनना है हमें। और मैं देखती हूँ घी हमें कम लग रहा है तो हम घी और डालेंगे इसमें। तो देखिए मुझे घी कम लग रहा है, तो चलिए थोड़ा सा घी और डाल देते हैं। ये लीजिए, और थोड़ा सा घी मैंने बचा लिया है क्योंकि हम लास्ट में इसका इस्तेमाल करेंगे। तो अब इसे भूनते रहिए और एकदम स्लो स्लो आंच पर भूनिएगा। और यहाँ देखिए ये भुन चुका है, देखिए, और थोड़ा और आगे भुन जाएगा जब इसमें और भी सामान हम डालेंगे। तो जो मावा लिया है उसके बारे में आपको दिखाती हूँ मैं। तो देखिए यहाँ मैंने जो मावा लिया है ना, मैंने घर पर बनाया, और मैंने घर पर बनाया तो इसका थोड़ा डार्क कलर कर दिया है। अगर आप मार्केट से ला रहे हैं तो आपको अलग से भून कर डालना पड़ेगा, तभी आपके लड्डू लंबे समय तक बने रहेंगे। तो इसलिए इस तरह से भून कर ही डालिए, इस तरह का कलर करके। तो चलिए मैं इसमें डाल देती हूँ। तो यहाँ मैं ये देखिए भुन चुका है, किस तरह से कलर आ गया है इसका, बढ़िया गोल्डन सा कलर हो गया है। और अभी ये और भुनेगा, पाँच से छः मिनट के लिए और भुनेगा अभी। तो यहाँ मावा डाल देते हैं पहले, क्योंकि मावा भी हम और भूनेंगे इसमें। अभी भुना हुआ मावा है अच्छे से, लेकिन इसे और भूनेंगे। और इस तरह से तोड़ते हुए मिला लीजिए। आप ग्रेट करके डाल सकते हैं, मैंने ऐसे ही डाल दिया है। ये थोड़ी देर में पिघल जाएगा। देखिए ये देखिए मिल गया ना अच्छे से मावा। ये देखिए पता ही नहीं चल रहा मावा कहाँ है, मावा दिखाई नहीं देगा पर टेस्ट ज़रूर आएगा। और देखिए घी भी काफ़ी है इसमें, देखिए घी बहुत है। और यहाँ पर देखिए मैंने एक कटोरी ड्राई फ्रूट लिए है। काजू और बादाम को मैंने चॉपर में चॉप कर लिया था। आप चाहे तो बारीक पीस कर डालिए या फिर टुकड़ी डालिए, मैंने इस, इस तरह से डाल रही हूँ। और यहाँ पर सूखा हुआ नारियल लिया है, एक कटोरी भर के डाल रही हूँ। ये जो सूखा हुआ नारियल आता है ना, वो वाला लिया है मैंने, डेसिकेटेड कोकोनट नहीं है ये। आप चाहे तो वो भी डाल सकते हैं, लेकिन इस नारियल की तो बात ही अलग होती है। तो ये देखिए इन्हें भी भूनना पड़ेगा, तीन से चार मिनट के लिए इन्हें भूनेंगे। ये देखिए सब कुछ अच्छे से भून चुका है और कलर देखिए आप इसका कितना बढ़िया कलर आ चुका है। ये अच्छे से भुन चुका है, मावा भी अच्छे से भुन चुका है और ड्राई फ्रूट भी अच्छे से भुन चुका है। देखिए मैं आपको पास से दिखा रही हूँ। और इसे लगातार चलाते हुए भूनिएगा, वरना अगर ये चिपक जाएगा तो अच्छा नहीं बनेगा। तो चलिए इसे अब निकाल लेते हैं एक प्लेट में। तो यहाँ पर इसे निकाल लेते हैं। तो सारा जो लड्डुओं का मिश्रण है वो इसमें डाल देते हैं और इसे थोड़ा सा ठंडा करते हैं।
और जो हमने गोंद पीस के रखा है ना, वो भी इसमें डाल देते हैं। ये देखिए, ये गोंद इसमें डाल देते हैं। और यहाँ पर मैंने लिया है एक चम्मच इलायची पाउडर और दो चुटकी मैंने लिया है जावित्री पाउडर और आधी छोटी चम्मच से थोड़ा सा कम यहाँ जायफल पाउडर लिया है। आप चाहे तो डालिए, लेकिन इसमें बहुत बढ़िया स्वाद आता है, इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। तो चलिए इस सबको मिला देती हूँ। हाथ मत लगाइएगा, बहुत गर्म है, इसलिए मैं इसे इस तरह से पलटे से ही हिला हिला के इसे मिला रही हूँ। और अब इसे थोड़ी देर छोड़ देंगे। बहुत ज़्यादा गर्म है, अगर आप शक्कर या बूरा मिला देंगे ना तो एकदम पतला पतला हो जाएगा, बंधेंगे नहीं, लड्डू नहीं बंधेंगे। तो ये देखिए थोड़ा गर्म है अभी, ज़्यादा गर्म नहीं है, बस इसी तरह का चाहिए हमें। बिल्कुल ठंडा भी मत कीजिएगा वरना लड्डू नहीं बनेंगे। तो यहाँ देखिए मैंने देसी खांड ली है, जिसे आप बूरा भी बोलते होंगे, और इसी कटोरी से माप कर डालेंगे पाँच कटोरी, भर भर के पाँच कटोरी डालेंगे। अगर आप कम खाना चाहते हैं तो कम कर सकते हैं, लेकिन इसका जो मेजरमेंट है बिल्कुल सही है, परफेक्ट है, ज़्यादा भी नहीं होगा और कम भी नहीं होगा। लेकिन और अगर मीठा खाना पसंद हो तो आप थोड़ा और डाल सकते हैं। तो यहाँ मैं पाँच कटोरी डाल रही हूँ और सारा मेजरमेंट मैंने एक कटोरी से ही दिया था, ये मैंने आपको पहले भी बता दिया था। तो अब इसे मिला लेते हैं। तो चलिए इसे मिलाते हैं। अब दोनों हाथों से रब करते हुए मिलाइएगा। मैं इसे धीरे धीरे मिला रही हूँ। ये थोड़ा गर्म है, बहुत ज़्यादा ठंडा मत कीजिएगा वरना लड्डू नहीं बनेंगे आपके। तो थोड़ा सा गर्म हो तभी, जैसे कि आप हाथों को टच कर सकते हैं, इतना थोड़ा होना चाहिए ये। तो देखिए यहाँ मैंने अच्छे से मिला दी इसमें बूरा, और देखिए लड्डू बांध कर देखिए लड्डू नहीं बंध रहे हैं। तो अब हमें क्या करना है, जो हमने घी बचा था ना हमारा, ये हम इसमें डाल देंगे। पूरी चार कटोरी घी डाल चुके हैं हम इसमें। और अब देखिएगा लड्डू कितने बढ़िया बनकर तैयार होंगे। काफ़ी लोग क्या करते हैं, यहाँ पर दूध डाल देते हैं, यानी कि एक दो चम्मच दूध ले लेते हैं। लेकिन मैं ये कहूँगी कि आप दूध बिल्कुल मत लीजिएगा, क्योंकि अगर आप दूध डाल देंगे ना तो आपके लड्डू ज़्यादा दिन तक नहीं रह पाएंगे। और इस तरह से आप इन लड्डुओं को दो से तीन महीने तक रख सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते। वैसे मेरे यहाँ तो मिनटों में ख़त्म हो जाएंगे, इतने दिन तो रहने ही नहीं देते हैं बच्चे, क्योंकि इतने टेस्टी बनते हैं ना। तो ये देखिए इस तरह से दबाते हुए इसे लड्डू को बांधिए, थोड़ा जोर लगाकर दबाइए। ये देखिए थोड़ा थोड़ा गर्म है ये अभी, मैं बार बार बता रही हूँ, बहुत ज़्यादा ठंडा मत कीजिए वरना आपके लड्डू नहीं बनेंगे। ये देखिए और लड्डू बनकर तैयार हो चुका है। देखिए टेस्ट के साथ हेल्दी वाले लड्डू हैं ये।
ये हमारे लड्डू बनकर तैयार हो चुके हैं। तो देखिए हमारे हेल्दी लड्डू बनकर तैयार हैं, क्योंकि हमने इसमें काजू, बादाम, खोपरा, गोंद सब कुछ डाला है, तो सर्दियों के लिए परफेक्ट लड्डू है और बहुत ही बढ़िया दिख रहे हैं। देखिए तो लड्डू हमारे बन चुके हैं।
रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा, अपना फीडबैक दीजिएगा। धन्यवाद।